आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि data recovery कैसे करते हैं और डाटा डिलीट कर देते हैं तो भी रिकवर कैसे हो जाता है, क्योंकि मैंने तो डिलीट कर दिया तो फिर वापस वो सारे फाइल कैसे आ सकते हैं। और अगर आपको इस data recovery से बचना है, कभी-कभी हम ऐसे सिचुएशन में फंस जाते हैं या हम अपने मोबाइल को ही देख ले, अगर हम मोबाइल किसी एक्सचेंज प्रोग्राम में देते हैं तो हम नहीं चाहते कि इसमें जो हमारा पुराने फाइल्स थे, फोटोज़ थे, वीडियोज़ थे, वो कोई देखे। तो अगर आप उस सबसे बचना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या स्टेप्स करने चाहिए। अगर आप अपना फ़ोन किसी को एक्सचेंज प्रोग्राम में दे रहे हैं या अपना पेन ड्राइव किसी को यूज़ करने के लिए दे रहे हैं तो उसके लिए क्या-क्या स्टेप्स आपको करने चाहिए, ये सारा चीज़ हम डिटेल में देखेंगे। मैं इस वीडियो को ब्रेक कर दूंगा, आपको जो पार्ट अच्छा लगे आप वही देखिएगा। अगर आपको सिर्फ data recovery देखना है तो आप सिर्फ data recovery वाले पार्ट में जाके देख सकते हैं, या आपको अगर आप अपना फ़ोन बेच रहे हैं या फ़ोन किसी को दे रहे हैं, पेन ड्राइव दे रहे हैं और आप data recovery से बचना चाहते हैं, आप सिर्फ उस पार्ट को जाके देखिए, सारी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, आपके काम की लगे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि data recovery होता कैसे है और क्यों होता है। अगर हमने डिलीट कर दिया तो वो रिकवर कैसे हो जाता है, वहाँ से तो हट गया। तो इसके लिए सबसे पहले मैं एक एग्जांपल से समझाना चाहूँगा कि जैसे हम सबने अपनी लाइफ में कॉपी तो यूज़ किया ही होगा, उसमें सबसे पहले दो पेज जो होते हैं वो इंडेक्स के लिए होते हैं और बाकी पेज पे हम अपना कंटेंट लिखते हैं जो भी हमें लिखना होता है। तो इंडेक्स का फंक्शन क्या होता है? इंडेक्स हमें बताता है कि अगर आपको ये टॉपिक पढ़ना है या देखना है, इस कॉपी में कहाँ लिखा गया है, तो इतने पेज नंबर पे जाइए, वहाँ पेज नंबर का कॉलम होता है, वो एक लोकेशन होता है, वो एक एड्रेस बताता है। सेम तरीके से जब हम किसी डाटा को किसी हार्ड ड्राइव में या किसी पेन ड्राइव में जब डालते हैं तो एक जगह पे डाटा का एड्रेस नोट किया जाता है कि इस हार्ड ड्राइव में ये डाटा कहाँ पे अवेलेबल है, और दूसरे स्पेस में पूरा डाटा होता है जो हम यूज़ करते हैं और जो हम डिलीट कर देते हैं तो वहाँ से गायब हो जाता है, लेकिन जो इंडेक्सिंग हुई होती है डाटा की वहाँ से वो डिलीट नहीं होता है। उसके लिए अगर उसको डिलीट करना है आपको तो डाटा को रीराइट करना पड़ेगा। तो इसीलिए जब भी हम किसी data recovery software को यूज़ करते हैं तो वो डाटा इंडेक्सिंग को चेक करता है और वहाँ से आपको सा-, आपके सारे फाइल्स को रिकवर करके दे देता है। वो आपको पूरा लिस्ट शो कर देगा कि क्या-क्या फाइल इस ड्राइव में था और वहाँ से आपको वो डाटा रिकवर करके दे देगा। तो चलिए देखते हैं कि डाटा रिकवर कैसे होता है। जब भी हमसे कोई फाइल डिलीट हो जाती है या कोई पेन ड्राइव फॉर्मेट हो जाता है तो हम पैनिक कर जाते हैं कि ये डाटा कैसे आएगा और कैसे रिकवर करेंगे इस डाटा को, और हम जाके गूगल पे सर्च करते हैं डिफरेंट, uh, data recovery software, फिर हमें पता चलता है कि कुछ पेड हैं, और हम जाके यूट्यूब पे वीडियोस भी देखते हैं, वहाँ, वहाँ बहुत सारे यूट्यूबर आपको ऐसे दिखाएंगे कि आप इस सॉफ्टवेयर को रन कीजिए और ये देखिए मैंने रन किया और मेरा डाटा रिकवर हो गया। बट उसकी असलियत कुछ और होती है। जब आप रन करेंगे तो एक तो रन करने में दो तीन घंटा लगेगा और रन करने के बाद आपको सारे फाइल्स दिखाई देगा, लेकिन जैसे ही आप उसको रिकवर करने जाएंगे, रिस्टोर करेंगे, वैसे ही आपको बोलेगा कि आपको प्रीमियम खरीदने की जरूरत है, या कुछ कुछ सॉफ्टवेयर बताएंगे कि आप पाँच सौ एम बी तक ही रिकवर कर पाएंगे, इसके बाद फिर आपको प्रीमियम खरीदने की जरूरत है। तो इस सबसे बचाने के लिए ही मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ। मैंने बहुत सारे एप्लीकेशंस को रन किया और मैंने काफ़ी सारे एप्लीकेशंस ट्राई किए, तब मुझे लास्ट में जाके एक ऐसा सॉफ्टवेयर मिला है जो हंड्रेड परसेंट फ्री है और वो आपका सारा डाटा, बट वो थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है रन करने में, और उसके बाद आपका सारा डाटा वो एक साथ रिकवर करके दे देगा। मैंने अप्रॉक्सीमेटली 432 जीबी तक का डाटा रिकवर किया उस सॉफ्टवेयर की हेल्प से। एक और सॉफ्टवेयर है ई जस्ट पार्टीशन करके। अगर आपका डाटा बहुत छोटा है, 500 एमबी से नीचे का है, तो उतना आप इस सॉफ्टवेयर से भी रिकवर कर सकते हैं, लेकिन आपका डाटा बहुत बड़ा है, अगर 500 एमबी से बड़ा है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप रेक्यूवा सॉफ्टवेयर को यूज़ करें और आप उसकी हेल्प से अपना सारा डाटा रिकवर कर सकते हैं। और ये पूरी तरीके से फ्री है, बस थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेता है अदर सॉफ्टवेयर के कंपैरिजन में, बट ये पूरी तरीके से फ्री है। तो जैसे ही आप इस सॉफ्टवेयर को ऑन कर लेंगे तो आपको इसको रन करना है। मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। जैसे मैंने इसको रन किया, यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन है। इसके बाद आएगा फाइल टाइप, और उसमें आपको कोई स्पेसिफिक फाइल ही लिए रिकवर करना चाहते हैं, जैसे कि या तो आपकी कोई फ़ोटोज़ हुई है, या आपका कोई म्यूज़िक है, वीडियो है, या डॉक्यूमेंट्स है, पीडीएफ्स हैं, तो आप स्पेसिफिकली उस चीज़ को भी चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ज़रूरी नहीं है कि सारा ड्राइव को रिकवर करने की ज़रूरत है। अगर आपकी सिर्फ फोटो कुछ डिलीट हुई है तो आप फोटोज़ फाइल टाइप में जाके पिक्चर्स को सिलेक्ट कर ले, तो स्कैनिंग टाइम है उसको काफ़ी कम कर देगा। तो जैसे मैं यहाँ पे आपको ऑल फाइल्स को सिलेक्ट करके दिखा रहा हूँ, फिर मुझे नेक्स्ट करना है। और अगर मान लीजिए कि आपको पता है कि आपका जो फाइल था ये किस फोल्डर में था, किस ड्राइव में था, तो ये आपका और जो स्कैनिंग टाइम है उसको कम कर देगा अगर आप स्पेसिफिक लोकेशन को चूज़ कर लेते हैं। जैसे, जैसे कि मैंने आपके सामने यहाँ पे स्पेसिफिक लोकेशन को चूज़ किया और यहाँ ब्राउज़ करूँगा मैं, और यहाँ जैसे बहुत सारे फाइल्स दिख गए हैं मुझे, तो इसमें जा करके मैं लोकल डिस्क डी एफ ई या अंदर जा करके एक और फाइल फोल्डर मैं उसको सिलेक्ट कर सकता हूँ कि मैं अंदर जाके और कोई फोल्डर जो है जो स्पेसिफिक मुझे पता है कि इसी फोल्डर में वो फाइल था, तो मैं उसको सिलेक्ट कर लूँगा। इससे स्कैनिंग टाइम कम हो जाएगा, इससे जो ये सॉफ्टवेयर है सिर्फ उस फोल्डर को स्कैन करेगा और उसके डाटा को चेक करेगा। तो इस तरीके से आप इसको, इसके रन टाइम को और कम कर सकते हैं। इसके बाद हम अपने लोकेशन को हमने सिलेक्ट कर लिया, इसके बाद हमें नेक्स्ट करना है और फिर यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इनेबल डीप स्कैन है, इसको ज़रूर टिक कर दें ताकि जितने भी फाइल्स होंगे उस फोल्डर में या उस ड्राइव में वो आपको सारे के सारे फाइल्स रिकवर करके दे देगा। इसके बाद हमें स्टार्ट कर देना है और यहाँ पे stage one of three scanning जैसे लिख रहा है ये पूरा स्कैन करेगा और उसके बाद आपको सारी फाइल्स की लिस्ट दिखा देगा। और जैसे मान लीजिए कि मैंने ऑल फाइल्स को सिलेक्ट कर दिया था, लेकिन मुझे याद आया कि मुझे सिर्फ फोटोज़ को ही रिकवर करना है, बाकी रिकवर नहीं करना। तो जब रिकवर का टाइम आएगा तो वहाँ पर आप मुझे ऑप्शन मिलेगा कि मैं सिर्फ अपने फ़ोटोज़ या वीडियोज़ या पीडीएफ किसी एक को अगर ही रिकवर करना चाहता हूँ, किसी एक को रिस्टोर करना चाहता हूँ, तो मैं वो भी कर सकता हूँ। इसलिए ये भी यहाँ पे ऑप्शन आपको अवेलेबल मिलेगा और ये पूरी तरीके से फ्री है, जो कि मैं पहले भी बता चुका हूँ। इस सॉफ्टवेयर का जो लिंक होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आप इससे पूरी तरीके से सारा डाटा रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि अगर हमें इस data recovery से बचना है, जैसा कि आजकल बहुत फ्रिक्वेंटली हो रहा है कि हम अपना पुराने फ़ोन को एक्सचेंज प्रोग्राम में दे देते हैं और उसके जगह पे हमें कुछ कुछ डिस्काउंट मिल जाता है, लेकिन उसमें जो डाटा है वो रिकवर हो सकता है। और अगर आपको उससे बचना है तो आपको क्या क्या स्टेप करना चाहिए। मैं एक पेन ड्राइव के एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए मेरे दोस्त ने पेन ड्राइव मांगा और अगर वो इस पर data recovery software को रन करेगा तो वो देख सकता है कि इसमें इससे पहले क्या क्या फाइल्स थे। लेकिन अगर मुझे उससे बचना है, और यही सेम केस आप फ़ोन में भी कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप किसी को फ़ोन अपना बेच रहे हैं और आप नहीं चाहते कि वो आपके फाइल्स को देखे data recovery software run करने के बाद भी, तो उसके लिए आपको एक फोल्डर बनाना है जिसमें आप बहुत सारे फालतू मूवीज़, गाने या ऐसे फाइल्स रख सकते हैं जो बिल्कुल सबके लिए अवेलेबल है, नॉर्मल है, जो कोई देख भी ले तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो वैसे एक फोल्डर बनाइए और अपने फ़ोन को फॉर्मेट कीजिए, उसके बाद उसमें फिर से वापस ये सारे फाइल्स डालिए और, और फिर से फॉर्मेट कीजिए, और ऐसा साइकिल आपको तीन से चार बार करना है। ये जो हम अगर तीन से चार बार साइकिल रिपीट होगा, इससे होगा ये कि जो भी आपका डाटा ओरिजिनल डाटा था उसको हमने रीराइट कर दिया इस फालतू डाटा से, और जब भी कोई data recovery software रन करेगा इस पर तो उसको फालतू फाइल्स वाले जो फोल्डर है वही आएगा वापस, आपका जो ओरिजिनल वाला फाइल था वो कभी उसको नहीं दिखेगा और वो कभी भी रिकवर नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से आप बच सकते हैं, आपका फ़ोन हो या आपका पेन ड्राइव हो, कोई भी data recovery software रन करके उसमें से आपके पुराने फाइल्स को नहीं देख पाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।